Hello and welcome to DigitalCADD Solutions, digital India का डिजिटल गुरु। मैं हूं Miraj Ansari. Welcome to the next session. इस सेशन में हम इस ड्राइंग को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये हमारा ड्राइंग है और प्रॉपर डायमेंशन अप्लाई किया गया है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एनएक्स को खोल लिया, आप चाहो तो इसको क्लोज़ कर सकते हो या फिर रहने दे सकते हो। मैं क्लोज़ करना ज़्यादा पसंद करूँगा, ठीक है। यहाँ से हमें हम लोग इस बटन पे क्लिक करके इस फाइल को क्लोज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर से एक नया फाइल लेंगे और यहाँ से उसी तरीके से मॉडल, मॉडल नंबर सिक्स, then okay. यहाँ पर भी आप चाहो तो टॉप प्लेन ले लो या राइट प्लेन ले लो या लेफ्ट प्लेन ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ ऐसा कुछ स्पेसिफाई नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो मैं जहाँ मन करेगा वहाँ पर ले सकता हूँ। sketch में जाता हूँ, अभी यहाँ से भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, आपकी मर्जी। ओके कर दिया। उससे पहले मैं इस बटन को ऑफ कर देता हूँ क्योंकि जंगल मुझे नहीं चाहिए हम लोगों को, ठीक है। अब सबसे पहला काम तो हमें ये करना है कि यहाँ पर एक मुझे 40 रेडियस का सर्कल ले लेना है और ये पूरा बना लूँगा, फिर ऊपर हम कंसंट्रेट करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर यहाँ पर हम एक बड़ा सर्कल लेते हैं। रेडियस तो 40 दिया हुआ है, मतलब डायमीटर 80 होगा, इंटर, ठीक। काम थोड़ा ज़्यादा है। उसके बाद ऊपर भी एक मैं ले लेता हूँ इस जगह पर, दिख रहा है, और इसका रेडियस आपको 44 लेना पड़ेगा क्योंकि सॉरी डायमीटर 44 लेना पड़ेगा क्योंकि रेडियस 22 दिया हुआ है। तो यहाँ से मैंने 44 डायमीटर ले लिया और मैं इसको यहाँ पे कहीं तो रख देता हूँ, ठीक है। मिडिल माउस प्रेस कर दिया। अच्छा, ये कोई फिक्स नहीं है, ये अभी फ्री है पूरी तरह से। तो हमें इसको इस वर्टिकल एक्सिस के बराबर अलाइन करना है। तो आप क्या कर लो, इस सेंटर को पकड़ो और यहाँ पर आपको वर्टिकल एक्सिस लेना है और बाद में इस बटन पे क्लिक कर दो पॉइंट ऑन कर्व पे, तो ये जाके अलाइन हो गया। अभी हम पूरा टोटल डायमेंशंस डाल देते हैं। देख सकते हो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस हमारा 128 दिया हुआ है। तो इस ये काम आपको पहले ही कर लेना है, ठीक है। 128 डाल दीजिए इधर, बाकी का काम बाद में। नहीं तो क्या होगा, एक बार आपने कंप्लीट करके डायमेंशन डालने का सोचा तो फिर इधर उधर आपका ड्राइंग हिल जाएगा। तो चलिए, ये हमारा टोटल डिस्टेंस कवर हो चुका है। अब आगे का काम हम कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये देखो 32 रेडियस इधर भी है, 32 रेडियस इधर भी है, बट इसका डिस्टेंस यहाँ से 28 नीचे लेना पड़ेगा।
आई बात समझ में? तो चलिए हम वो लेते हैं पहले, उसके बाद हम इन सबको फिलेट कर देंगे थर्टी थर्टी का, ठीक है। चलिए फिर लेते हैं। आ, सबसे पहले हम लोगों को एक सर्कल लेना है कुछ यहाँ पे, है ना, ओके। और इसका रेडियस देख सकते हो थर्टी टू है, मतलब डायमीटर सिक्सटी फोर होगा, आपको डालना चाहिए sixty four enter, middle mouse, middle mouse, okay. मैं इसको बाजू में कर देता हूँ। अब यहाँ से देखिए डिस्टेंस ट्वेंटी एट डालना होगा, मतलब इसके और इसके बीच का डिस्टेंस ट्वेंटी एट डालना होगा। और उससे पहले हमें इस सेंटर को पकड़ना है और यहाँ पर जाके इसके साथ टच कर देना है। फिर डी इंटर कीजिए, डी से क्या होता है, डायमेंशन होता है, यहाँ से आपको ट्वेंटी एट डालना है। आई बात समझ में? और यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक। अगला स्टेप क्या होगा, देखिए यहाँ से यहाँ तक टेंजेंट में लाइंस लिए गए हैं, तो लाइन ले लेते हैं। यहाँ से लीजिए, ये लाइन हो गया यहाँ तक और ये लाइन हो गया यहाँ तक, मिडिल माउस, ठीक। बाकी का काम आप ट्रिम कर सकते हो, ये सब देख लीजिए, हमें ट्रिम करना है, ओके। और नहीं तो आप पहले इधर चले जाओ, मैं चाहूँ बड़े वाले सर्कल को सिर्फ मैं ट्रिम कर रहा हूँ, है ना, बाद में इसका काम होगा, ठीक है। चलो तो अभी हम लोगों को और क्या करना है, चलिए देखते हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अभी हम मेरा काम रहेगा ये थर्टी थर्टी का फिलेट डालना। ये लिया रेडियस थर्टी डालना है और इसको पकड़ा और इसके साथ कर दिया। ये उल्टा आ रहा है तो कंट्रोल जेड करता हूँ ज़रा, फिर मैं इधर और इधर ले लेता हूँ थोड़ा सा रेंज बढ़ा के, तो ये सही जगह पर आएगा। अच्छा एक और चीज़ देखिए, यहाँ पर मुझे ट्रिम नहीं करना था लेकिन ऑटोमेटिकली ट्रिम हो गया। तो मैंने ये भी बड़ा ही डिटेल्स में आपको समझाया है कि दोनों की ज़रूरत पड़ सकती है, जहाँ पर जिसकी ज़रूरत हो उसका इस्तेमाल कीजिए। तो हम लोगों को यहाँ पर अनट्रिम की ज़रूरत है तो अनट्रिम लीजिए। आप ज़रा बाहर क्लिक कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और इधर से भी बाहर और यहाँ तक देखो ये उल्टा आ रहा है। चलिए ना चेक करते हैं, लेके चेक कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इधर लेके चेक करता हूँ, ये भी नहीं आ रहा। तो ऐसी कंडीशन में हम लोगों को क्या करना चाहिए, मैं शानदार मेथड बताता हूँ। ये जो वैल्यू है ना वो मत डालिए, इसको लीजिए, इसको लीजिए, ये बाहर अंदर आ रहा है ना, आप यहाँ पर क्लिक कर दो तो ये देख लो परफेक्ट आ रहा है। डायरेक्शन एक बार फिट हो जाए तब जाके आप रेडियस डालो, तो ये हमारा काम हो जाता है, आपको परेशानी नहीं आएगी फिर, ठीक है। नहीं तो खेलते बैठेंगे फिर हम लोग। <laughs> अभी ये दोनों हमें ट्रिम कर देना है, प्रेस टी फॉर ट्रिम, ये हट जाएगा और ये भी हट जाएगा, ओके। अगला स्टेप क्या है भाई, यहाँ से हमें ये प्रोफाइल बनाना है पूरा बाहर वाला, कोई इशू नहीं है, आप यहाँ से प्रोफाइल का इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर आपको बताऊंगा मैं कि क्वाड्रेंट पॉइंट लेना ज़रूरी है।
ये ज़रा जूम करके ये देखिए क्वाड्रेंट साइन आ चुका है, तब जाके क्लिक करना है, ये देखो। और फिर मैं ऐसा कुछ लेता हूँ, फिर यहाँ से आपको आर्क लेना है, ले लो कुछ यहाँ से, ठीक है। बाद में आप वैल्यूज़ वगैरह डाल देना, नो प्रॉब्लम। फिर मैं इसके क्वाड्रेंट में टच कर देता हूँ, मिडिल माउस मिडिल माउस। सबसे पहले इन दोनों को पकड़ूंगा, यहाँ से टेंजेंट लूँगा, फिर आप इसको सेलेक्ट कर लो, वन सेकेंड, लाइन को सेलेक्ट करना है, वर्टिकल कर दो। हमारा काम ऑलमोस्ट हो चुका है, बट डिस्टेंस कितना है तो 28 में ही रखना है, मतलब इसका सेंटर और इसका सेंटर कोइंसिडेंट होना चाहिए। आई बात समझ में? तो कोइंसिडेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस सेंटर को पकड़ा, फिर जाके इसको पकड़ो एंड यहाँ से आपको मर्ज कर देना है या कोइंसिडेंट कर देना है। तो इस तरह से हमारा काम बन गया। अब ये जो एक्स्ट्रा लाइन है उसको आप ट्रिम कर दीजिए, ठीक है। ये देखो हमारा ट्रिम हो चुका। अब आगे यहाँ पर देखिए एक सर्कल ले सकता हूँ मैं, है ना, रेडियस 10, और यहाँ पर देखिए एक और सर्कल है रेडियस 12 का, ठीक है, कोई इशू नहीं है। मैं दो सर्कल ले लेता हूँ, रेडियस 10 मतलब डायमीटर 20 और 12 का मतलब 24, यहाँ पे आपको रख देना है। मिडिल माउस, काम ख़त्म। अगला स्टेप क्या करना है, यहाँ से देखिए मैं स्ट्रेट लाइन लेता हूँ, है ना, और यहाँ से भी हमें स्ट्रेट लाइन लेनी है, ओके। तो चलिए लाइन लेते हैं पहले, है ना। यहाँ से मैं प्रोफाइल भी ले सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से क्वाड्रेंट थोड़ा सा इधर जाता हूँ, फिर मैं इसको यहाँ पे क्वाड्रेंट पे टच कर देता हूँ। ये क्वाड्रेंट पे टच कीजिए, मिडिल माउस मिडिल माउस। अगर ये वर्टिकल नहीं है तो आप इसको सेलेक्ट करके वर्टिकल कीजिए, ठीक है। ये काम हो गया। अब अगला यहाँ पे देखिए 14 का लेना है, मतलब ये डिस्टेंस हमारा 14 का होना चाहिए। ओके, काम हो गया, स्किप कर देता हूँ। अभी इनको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे तीनों लाइंस को मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पर जाके मिरर टूल लेना है, सेंटर लाइन को सेलेक्ट करूँगा एंड then okay कर देना है यहाँ से, ठीक है। बाकी का बेकार का ट्रिम कर दो, टी फोर ट्रिम, ये हट गया, ये हट गया। देखिए हमारा लेवल धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, ठीक है, हम्म, तो याद रखिएगा। अच्छा एक और चीज़ यहाँ पर देखिए तीन एम एम का फिलेट दिया गया है, तो क्या यहाँ पर बैठेगा तीन एम एम का? ज़रा गौर से देखिए, इसका रेडियस है टेन, मतलब डायमीटर कितना बीस का हो जाएगा और ये चौबीस का हो जाएगा। तो चौबीस में से बीस गया, बचा कितना चार, तो यहाँ पर दो एम एम का बैठ सकता है, तीन एम एम का नहीं बैठेगा, ठीक है। तो हम लोगों को दो एम एम का फिलेट यहाँ पर डालना चाहिए, ओके। तीन एम एम का लेंगे तो उसका सेंटर जो है इसके साथ कोइंसिडेंट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आप फिलेट लीजिए, दो एम एम लीजिए यहाँ से, मैं इसको पकड़ के इसके साथ टच कर दिया और इसको पकड़ के इसके साथ टच कर दिया, मिडिल माउस मिडिल माउस। ये ट्रिम हो जाता तो भी चलता, लेकिन हमने वो चेक मार्क नहीं किया था, इस वजह से ऐसा आया। या दूसरा वाला ऑप्शन जो है लेना चाहिए था, मैं इसको हटा दिया और इसको भी ऑटोमेटिक हट जाएगा ये। इधर का काम हमारा कंप्लीट हुआ। अब इधर की बात करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो एग्जैक्टली इस, अ, सर्कल के सेंटर से 10 एम एम ऊपर लेना है एक सर्कल। पहले तो आप यहाँ पर लीजिए, रेडियस 12 दिख रहा है, डायमीटर 24 कर देता हूँ, और नीचे 10 लेना है, मतलब यहाँ पे डायमीटर 20 लेना है, ठीक है। सबसे पहले इन सबको, इसको लिया, इसको लिया और इसको लिया, सबको मैं पॉइंट ऑन कर्व कर देता हूँ, अलाइन हो गया। दूसरा चीज़, यहाँ से ऊपर 10 डिस्टेंस डाल दीजिए आप, 10 ले लेना है। फिर यहाँ से टोटल डिस्टेंस इसके सेंटर से इसके सेंटर तक 28, मतलब यहाँ से लेना है हम लोगों को, यहाँ तक 28। आई बात समझ में? ओके, काम हो गया। अब देखो एक साइड से लाइन लेंगे और बाद में मिरर करेंगे, टेंजेंट लेना है दोनों के। ओके, इधर से भी ले लो, मिरर नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा, डायरेक्ट आप लाइन ही ले लो, middle mouse, T for trim, ये दोनों हट गया। अब जाके हमारा प्रोफाइल हुआ कंप्लीट, देख रहे हो, एंड लुकिंग वेरी नाइस। अब आप इसको क्या कर सकते हो, सॉलिड में कन्वर्ट कर सकते हो। फिनिश sketch करेंगे, ये देख लीजिए हमारा sketch पूरी तरह से तैयार है, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैसेज पे भी गौर करना है। यहाँ पर देखिए sketch नीड्स 3 कंस्ट्रेंट, मतलब कहीं ना कहीं कुछ तो, अ, छूट गया है, है ना। मुझे तो नहीं लग रहा कहीं पे ऑटो कंस्ट्रेंट यहाँ पर ऑन है क्या, तो इसको ऑन करके देखेंगे। हाँ ये देख लो, ये कुछ दिखा रहा है आपको, 1 2 और ये 3। तो आप क्या कर लो, इन सबको फिक्स कर दो, इसको और इसको और इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे इस बटन पे क्लिक कर दो, क्या हो जाएगा, sketch is fully constraint, ठीक है। नहीं तो ज्योमेट्रिकल रिलेशन हम लोगों को डालना पड़ेगा, इस सेंटर को इस लाइन के साथ कोइंसिडेंट करना पड़ेगा, ठीक है। हम्म? तो चलिए फिर ये काम हमारा हुआ पूरा। मैंने फिलेट लिया, इसकी वजह से ये 3 एक्स्ट्रा ऑटो डायमेंशन आ गया है। तो इस तरह से आने का चांस तो है, बट आप उसको स्ट्रॉन्ग डायमेंशन में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। हम्म? चलिए, now our sketch is fully constraint. अब जाके फिनिश sketch करेंगे, एंड बटन पे प्रेस करके आइसोमेट्रिक लेंगे और हम एक्स बटन को प्रेस करेंगे। एक्स का मतलब एक्सट्रूड होता है। अब यहाँ से मैं इसको लेके इसको सिमेट्रिक कर देता हूँ एंड अप्लाई कर दिया। फिर मैं यहाँ पे ज़रा वैल्यू कम करूँगा, मैं 7.5 ले लेता हूँ सपोज, और इसको सिमेट्रिक कर देता हूँ, ठीक है। या तो फिर इसको 10 10 का ले लेता हूँ। पहले वाले को क्या करेंगे, पहले वाले को हम बढ़ाएंगे, यहाँ पर 15 कर देता हूँ। यस, लुकिंग नाइस। अब जाके आप क्या कीजिए, इसको सेलेक्ट करके हाइड कीजिए। ये देख लो कितना खूबसूरत sketch था, ठीक है। तो sketch को मतलब फास्ट करने का आदत डालिए, ठीक है। अगर sketch हमारा फास्ट हुआ तो बाकी का काम हमारा फास्ट होगा। एंड फास्ट के साथ साथ हम लोगों को एक्यूरेसी भी मेंटेन करनी है, ठीक है। तो चलिए मैं ज़रा फिलेट अप्लाई कर लेता हूँ। One M M is enough for us, फिलहाल के लिए तो एक ही एम एम रख रहा हूँ मैं। अप्लाई कर दो, यहाँ से भी ले सकते हैं हम लोग, इधर भी ले लेता हूँ, इधर भी ले लिया। बाद में हम लोगों को क्या करना है, इधर भी ले लो, इधर भी ले लो, इधर भी ले लो एंड इधर भी ले लो, और फिर इधर ले लो एंड इधर ले लो एंड ओके। ये हमारा काम हुआ परफेक्ट। अच्छा, एक और जगह पर लेना है, डबल क्लिक करके आप इस एज को और इस एज को ले लो, या तो फिर एक ही झटके में सेलेक्ट करके कर सकते हैं। तो ये काम हमारा हुआ कंप्लीट। जाइए व्यू में, ट्रू शेडिंग, और यहाँ से इस बार सेलेक्ट कीजिए इस तरह से, एंड then इस बार मैं क्या कौन सा कलर लेता हूँ, इस कलर को लूँगा, स्किप करूँगा। ये लगता है इसमें कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना, तो दूसरा कलर मैं लूँगा। या तो आप एक काम और कीजिए, यहाँ पर जाके ना ज़रा रुकिए और ये रहेगा सॉलिड बॉडी, एंड यहाँ से भी आप अपने मनपसंद का कलर चूज़ कर सकते हो। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं जो बोलूँ वही लेना है, ठीक है। And here you can see looking nice shiny, ठीक है। और अगर आपको नहीं चाहिए शाइनिंग तो हटाइए, और यहाँ से भी कुछ लेना है तो लीजिए। ये वाला स्किप करता हूँ, ये भी बहुत खूबसूरत दिख रहा है। तो हम लोगों के लिए ज़्यादा खूबसूरती मैटर नहीं करता है, ठीक है, हम लोगों के लिए एक्यूरेसी ज़्यादा मैटर करता है। ओके, हम्म, चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल के साथ। Thank you for this session, thanks for joining digital CAD solutions. Bye bye, good day and take care.